इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देख कर किसी दवा का उपयोग करत और आपको कोई side effect होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी. Joicum ODT-200 tablet is a prescription medicine used in the treatment of schizophrenia, a mental disorder that can result in hallucinations or delusions and also adversely affects a person's ability to think and behave. Joicum ODT-200 tablet may be taken with or without food, preferably before bedtime. हाला कि इसे हर दिन एक तै समय पर लेने की सलाह दी जाती है क्योंकि इससे शरीर में दवा के समान लेवल को बनाए रखने में मदद मिलती है. इस दवा को अपने डॉक्टर द्वारा निर्धारित खुराक और अवधी में ही ले और अगर आप कोई खुराक लेना भूल गए हैं, तो उसे जल्द ही ले ले. बहतर महसूस होने के बावजूद भी दवा की कोई खुराक ना छोड़ें और इलाज का कोई पूरा खत्म करें. ये आवश्यक है कि डॉक्टर से बात किये बिना इस दवा को अचानक बंद न किया जाए क्यूकि इस से आपके लक्षणों की अवस्था और भी खराब हो सकती है. इस दवा के कुछ सामान इस साइड इफेक्ट में मिचली आना, उल्टी और मूह में सूखापन होना शामिल है. शुरुवात में जब आप पोजीशन बदलते हैं तो यह दवा ब्लड प्रेशर में अचानक कमी ला सकती है. इसलिए अगर आप बैठे या लेटे रहे हैं तो धीरे धीरे उठना बहतर होता है. इससे चक्कर आने और नींद आने की समस्या भी होती है. इसलिए जब तक आप यह न जान ले कि यह दवा आपको कैसे प्रभावित करती है. तब तक ड्राइव न करें या कुछ भी ऐसा न करें जिसमें दिमाग को एक आग रखने की आवशक्ता हो. यह दवा वजन बढ़ना उत्पन कर सकती है और बलड शुगर और कॉलिस्ट्रॉल के स्तर को बढ़ा सकती है. हाला कि स्वस्थाहार और व्यायाम नियमित रूप से कम करके अपनी लाइफ अस्टाइल को संशोधित करना इस दुश्प्रभाव को कम कर सकता है. विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद. अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें. धन्यवाद.